अगर आपके बच्चे को कांसी हो रही है और आप उसे घर में ट्रीट करना चाते हैं तो 5 Remedies जो आप यूज़ कर सकते हैं और अपने बच्चे को Self Medication से बचा सकते हैं अगर आपको यह जानना है तो देखिए मेरी वीडियो मजीद ऐसी informative वीडियो के लिए मरहम के चैनल को में आज एक चुटे से topic के साथ आपके साथ discuss करने आई हूँ कि अगर आपके बहुत important एक problem होता है कि अगर बच्चे को खांसी हो जाए तो बहुत परिशानी हो रही होती है parents के लिए कि अब हम इसको घर में किस तरह treat कर सकते हैं क्योंकि पहले तो कोशिच होती है लोगों की parents की कि immediately doctor को contact ना किया जाए और घर में जिस तरह अगर हम home remedies होती है तो उससे हम उसको treat कर सकें तो बिलकुल आप कर सकते हैं home remedies से treat 5 आज आपको मैं tips बताने वाली हूँ जैसे आप अपने बच्चे की cuff को घर में ही ठीक कर सकते हैं number one अपने बच्चे को बहुत ज़दा hydration level maintain करें पानी, liquids, intake बहुत ज़दा increase करें इससे cuff में बहुत ज़दा effect आता है number two आपका जो environment है that effect so much कि आप अपने environment को अगर humidifier इस्तमाल करेंगे तो वो भी उसकी cuff को बहुत बहुत बेतर करेगा क्योंकि dry air से जो होता है न वो कहांसी या कफ जो है वो increase होती है तो अगर air humidifier हम यूज कर लेते हैं तो उससे काफी effective होता है लगता है बजार के खाने बहुत खाते हो जी डॉक्टर साथ मैं यह मैडिसन पर स्ट्राइब कर रहा हूं वो आप ले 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 अब कोई भी मसला हो तो मरहम से डॉक्टर की online consultation book करो क्योंकि डॉक्टर से बात होगी अब घर पर number three अगर आप जैसे यह तो हम सब को पता है जो हम पर भी यूजवावा हमारे बड़े parents नानी दादी हम यह अब बताते रहे के शहद यूज़ कर लो गर आपको खांसी हो रही है तो शहद वाकी effective होता है लेकिन यहां मैं एक चीज़ क्लेर करती जाओं एक साल से बड़े बच्चा है तो प्लीज उसको आपने नहीं देना क्योंकि उसमें एक disease या कहलेंगे sometime reaction side effect हो जाता है बॉटलिजम की तरह बच्चा चला जाता है तो साल से उपर आप उसको soothing effect के लिए honey दे सकते हैं नमबर 4 अगर आपको लग रहा है कि खांसी उसकी नहीं ठीक हो रही तो आप उसमें saline drops या salinase drops यूज़ कर सकते हैं या simple nebulizer आप अगर है मुझूद तो normal saline से आप उसको nebulize कर सकते हैं जो उसको soothing effect देगा और at the end अगर आपको लग रहा है कि जी नहीं अब तो अगर कोई बच्चे को खांसी के साथ fever हो रहा है या खांसी उसकी increase होती जा रही है या फिर यह हो रहा है कि उसका थोड़ा सा आपको सांस तेजी से आता हो नज़र आ रहा है तो please फिर घर में home remedies नहीं use करने immediately you have to contact your child specialist और क्योंकि फिर उसको हमें medication देना होती है और सबसे important home message यह है कि please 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 self medication मत use करें यह remedies safer हैं जो आप use कर सकते हैं self medication some parents some लोग इस तरह होते हैं कि जब आप doctor के पास आ रहे होते हैं तो आपने multiple medicine use कर ली होते हैं multiple cup syrup use कर ले होते हैं तो फिर उसके बाद this is dangerous and this is harmful I hope आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको effective भी लगी होगी और आप इंशाला इसको use भी करेंगे अगर आपको फिर भी कोई query है तो आप मुझसे comments में पूछ सकते हैं और अगर आप मेरे से कोई appointment लेना चाहते हैं तो अमरहम के थुरू clinical appointment भी ले सकते हैं clinic के लिए और online video appointment भी ले सकते हैं करेंया झाल कोई लेक्ट केम के करें देन कल दूदिए ॉरिया हैज झाल कसा इंवाएंपक्रीस ॉरहेज़ कोई लिल करो जाटreally के भी हैं